अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, मैंने बहुत दिनों से नेल्स पर mehndi नहीं अप्लाई की है, तो आज मैं इसीलिए mehndi बना रही हूँ ताकि अप्लाई कर सकूँ। मैं नेल पेंट का भी इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करती हूँ क्योंकि नमाज़ नहीं होती है। मैं सिर्फ nail mehndi को अप्लाई करती हूँ। तो देखिए मेरे नाखून कितने सफ़ेद हो चुके हैं। तो आज मैं इसीलिए बना रही हूँ nail mehndi, जो बहुत ही अलग तरीके से बनाऊँगी। आप मेरे इस वीडियो को पूरी तरह से वॉच कीजिए और परफेक्ट nail mehndi बनाना सीखिए। तो चलिए बनाते हैं nail mehndi. तो सबसे पहले लेते हैं गुड़। ये ऑर्गेनिक गुड़ है, जिसे सेंद्रिय गुड़ भी कहते हैं, और एक काले रंग का होता है। इस तरह का गुड़ लेंगे तो आपकी mehndi बहुत डार्क बनेगी। तो ये देखिए मैंने ये गुड़ का पाउडर बना लिया है, करीब दो टेबलस्पून। इसको रख देती हूँ, मैं दिखाने के लिए आपको ली थी। अब ये जो है चीनी लेती हूँ मैं दो टेबलस्पून, साथ ही दो टेबलस्पून चाय पत्ती, टी पाउडर। अब लेंगे बहुत ही ख़ास चीज़, ये है सौंफ, फेनल। सौंफ दो टेबलस्पून लेना है। आप यकीन मानिए जब सौंफ जलती है तो इसका जो तेल छूटता है, इससे इसमें इतना डार्कनेस आएगा कि आप यकीन नहीं करोगे कि एक ही बार में आपकी mehndi बहुत ज़्यादा कलर देगी। आपको बार बार अप्लाई करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है सारी चीज़ों को। अब आप देख सकते हैं मैंने ये बर्तन सिर्फ mehndi के लिए बनाया हुआ है, क्योंकि ये बर्तन को हम रीयूज़ नहीं कर सकते हैं, तो इसी को मैंने फिक्स कर दिया है mehndi बनाने के लिए। ये कप मैंने बीच में सेट कर लिया है। अब सारे मिक्सचर को साइड से ऐड कर लें। देखिए इस तरह से जो बीच में पड़ा है उसको मैं निकाल दूंगी। कप को हमें खाली ही रखना है क्योंकि इसमें हमें सिर्फ arq निकलेगा। ये देखिए इस तरह से मैंने सेट कर दिया। अब धीमी आंच पर मैं इसको रख देती हूँ गैस पर। मैंने बिल्कुल धीमी आंच रखी है। अब इस पर मैं एक पतीला रख देती हूँ। एयर टाइट पतीला होना चाहिए, नीचे वाले बर्तन से थोड़ा बड़ा वाला पतीला होना चाहिए। इसमें पानी ऐड कर लेते हैं। देखिए इस तरह से मैंने सेट कर दिया। आपको लग रहा होगा थोड़ा सा खुला है, कोई बात नहीं, इसमें इतना ज़्यादा धुआं निकलता है कि arq गिरना ही है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मेरे हाथ बिल्कुल अभी सफ़ेद हैं, आप देख सकते हैं नाखून बिल्कुल अप्लाई नहीं है। मैं आपको कलर होने के बाद भी दिखाऊंगी। ये भी देखिए, ये धीरे धीरे करके जैसे जैसे जाती है, अभी भी थोड़ी सी mehndi दिख रही होगी आपको। ये mehndi बिल्कुल नहीं निकलती है जब तक कि नाखून पूरी तरह से कट ना जाएं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे अब धुआं निकलने लगा है। मैं थोड़ा हटा के दिखाती हूँ आपको कितना धुआं है इसमें। ये देखिए ये बहुत सारा धुआं है, इससे बहुत सारा arq निकलेगा। आप घबराइए नहीं, थोड़ा धुआं अगर निकल जाता है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं आज आपको कोन भी बनाना दिखा देती हूँ। ये मैं आज कोन में भर के नाखून पर अप्लाई करूँगी। ये थोड़े से मैं स्टिकिंग निकाल लेती हूँ। ये टिक्सो है, मेरे पास टिक्सो कटर नहीं है तो मैं हाथों से कैंची से कट कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने पांच पीसेस कट कर लिए। ये देखिए इस तरह से इसको आप एक थोड़ा सा कागज़ लगा के रखेंगे तो आपको ढूंढने में आसानी होगी।
ये चिपक नहीं जाएगा टिक्सो। यहाँ पे ये साड़ी वाली पन्नी है, साड़ी वाले जो ड्रेस मटेरियल्स पर आते हैं वो पन्नी है। मैंने इसको चार बाई छः के टुकड़े में कट कर लिया है, चार बाई छः इंचज़ के। तो अब इसको मैं कोन बनाना सिखाती हूँ आपको। ये जो नीचे वाला मैं अंगूठे में पकड़ा हुआ हिस्सा है, इसको आप ढीला ना छोड़ें, इसको टाइट से पकड़ें और सिर्फ घुमाते चले जाएं। इस तरह से बहुत आसानी से आप घर में ही कोन बना सकते हैं। इस तरह से आप कोन में स्टोर करके फ्रिज में भी रख सकते हैं मिक्सचर को, बिल्कुल सूखेगा नहीं। अब पहले कॉर्नर पे एक स्टिकिंग चिपका लेते हैं इस तरह से, और यहाँ पे जो साइड वाला बाहरी हिस्सा है उसको भी चिपका लेते हैं। अब यहाँ पे लास्ट में जो अंदर का खुला हिस्सा है यहाँ पे भी एक स्टिकिंग लगा देना है। बस कोन तैयार है। एक स्टिकिंग बाकी है, उसको मैं ऊपर से लगाने के लिए रख देती हूँ। तो चलिए अब mehndi देखते हैं। ये देखिए mehndi बिल्कुल रेडी है। arq भी काफ़ी निकला हुआ है, एक कप के करीब arq निकला है। इसे कम से कम 10-12 लोग आराम से लगा लेंगे और कम से कम चार कोन तो आराम से बन जाएंगे। ये देखिए चम्मच पर जो ये तेल लगा हुआ है, ये फिनल सौंफ से लगा हुआ है। ये सौंफ जलने के बाद जो निकला है इतना डार्क कलर आएगा, आप यकीन नहीं करोगे। एक ही बार में आपके नेल्स बहुत डार्क हो जाएंगे, आपको दोबारा अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं। ये देखिए ये भी हार्ड हो चुका है ना, आवाज़ आ रही होगी आपको। बस ऐसी आवाज़ आनी चाहिए गुड़ जलने के बाद, तभी आपका ये arq निकलेगा। कुछ लोग बीच में ही निकाल लेते हैं, कहते हैं arq नहीं निकलता है। इस तरह से गुड़ को जलने देंगे तो ज़रूर arq निकलेगा। देखिए अब इसको मैं निकाल लेती हूँ एक पैली में, क्योंकि हमें इसमें अब ऐड करना है मैदा। तो इसको मैं पहले थोड़ा सा ठंडा कर लेती हूँ, तब तक मैं आपको फ्रेंड्स दिखाती हूँ बर्तन कैसे साफ़ किया जाता है। देखिए इसको थोड़ा सा इस तरह से अगर आप भारी बर्तन से थोड़ा निकाल लेंगे चम्मच से या फिर छुरी से, तो ये आसानी से निकल जाएगा, पर यूज़ में नहीं आएगा, mehndi बनाने के लिए काम आएगा। अब इसमें ऐड करते हैं मैदा। ये मैंने मैदा ऐड कर लिया, थोड़ा थोड़ा करके मैदा ऐड करें। तो फिर से एक चम्मच ऐड करती हूँ मैं। ये देखिए अब ये कंसिस्टेंसी बिल्कुल सही बनी है। अब आप चाहें तो सिर्फ स्टिक से वगैरह नाखूनों पर अप्लाई कर सकते हैं या फिर इस तरह से कोन में भर के। अब इसको भर लेते हैं कोन में। देखिए ये बिल्कुल सही कंसिस्टेंसी है, बड़ी आसानी से कोन में डाल सकते हैं। उतनी ही mehndi डालें जितना कि आप ऊपर से चिपका सकें। तो अब इसको चिपका लेते हैं, इस तरह से मोड़ लें और धीरे धीरे छोटे छोटे हिस्सों में मोड़ के आप इस पर एक स्टिकिंग लगा दें। तो इस तरह से लगा दें और एक लगा लेती हूँ मैं ताकि साइड से न निकले। ये देखिए अभी हमारा कोन बिल्कुल रेडी है।
आप बाकी के कोन भी उसी तरह से बना लें ताकि सारी mehndi कोन में भर के स्टोर कर सकें। ये देखिए मैंने चार कोन बना लिए हैं। अब आप देख सकते हैं मेरे हाथों पे जो पीला पीला कलर लगा है ये mehndi से लगा हुआ है, तो ये कल सुबह तक एकदम रेड हो जाएगा। तो अब नाखूनों पर अप्लाई मैं कर लेती हूँ mehndi. देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ये फैलेगा नहीं, पर मेरे हाथ ऑलरेडी पहले से पीले दिख रहे होंगे आपको, साइड से पूरे लाल बन जाएंगे सुबह तक। तो इस तरह से अप्लाई कर दें। फ्रेंड्स, जब भी आप nail mehndi अप्लाई करें ओवरनाइट के लिए छोड़ दें, इससे बहुत अच्छा कलर आता है सुबह तक। तो फ्रेंड, मुझे ना पाँव पर अप्लाई करना भी बहुत पसंद है। मैंने मेरे पाँव के नाखूनों पर भी अप्लाई करती हूँ हमेशा से। देखिए अब मैं मिलती हूँ सुबह में। Good morning friends. Friends, ये है सुबह की वीडियो। आप देख सकते हैं मेरे नाखून अब रात भर में थोड़ी थोड़ी mehndi झड़ चुकी है इस पर से, और जो बाकी है उसको मैं निकाल देती हूँ। ये देखिए, आप सोच सकते हैं कि एक अप्लाई में इतना कलर, यकीन नहीं होता ना, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए फ्रेंड्स, तो आप खुद यकीन करोगे। ये देखिए पाँव के नेल्स भी कैसे लाल हुए हैं। इसे अब दोबारा अप्लाई करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है मुझे, एक ही बार में इतना डार्क कलर, मैं बहुत खुश हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, हाथ पाँव, ये हाथ देख रहे हैं आप, मैंने आपको बताया था ना रात में जो पीला कलर था वो लाल बनेगा, ये बिल्कुल लाल हो चुकी है। यह पता नहीं कब जाएगी, पर nakhun ki mehndi तो कम से कम दो तीन महीने तक ऐसे ही रहेगी जब तक ये नेल्स बढ़ नहीं जाते। तो फ्रेंड्स ये देखिए, धोने के बाद आपको लगता है कि इस पर दोबारा अप्लाई करने की ज़रूरत है? नहीं ना? तो फ्रेंड्स आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। मैंने आपको बिल्कुल लाइव करके दिखाया है आपके सामने, आप भी इसे करिए और अपनी राय मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिए। फ्रेंड्स आपको ये मेरी वीडियो पसंद आ जाए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स में शेयर भी कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो मैं अब रुखसत लेती हूँ अगली वीडियो तक के लिए। अल्लाह हाफिज़।